नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं Kumar Gaurav आपका अपने VAP STUDY POINT channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि reasoning की क्लास यहां पर चल रही है और इस क्लास में आपका अल्फ़ाबेटिक सीरीज़, कोडिंग डिकोडिंग दो चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं। आज हम आपकी क्लास में एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो यूपीएससी के एग्ज़ाम में एक अपनी अहम भूमिका निभाता है, जिससे एक से दो क्वेश्चन आपके आ ही जाते हैं। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से आप देखते हैं कि आज का जो चैप्टर है वो PAIR FORMATION होगा। PAIR FORMATION या युग्म गठन, ये चैप्टर आप करते हैं। इस चैप्टर को अगर आप देखें तो तीन टाइप में आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो ये जो चैप्टर है आप तीन टाइप में इसको सॉल्व कीजिएगा। तीन टाइप में हम टाइप वन से स्टार्ट करते हैं। टाइप वन का मैंने क्वेश्चन लिखा है, ठीक है। और इस क्वेश्चन को ध्यान में देखिए, ये सीरीज़ और ऑर्डर से रिलेटेड भी आपको इसको सॉल्व करना होता है। सीरीज़ और ऑर्डर क्या है वो मैं अभी आपको सिखा दूंगा, या मैं अभी आपको इसको करा ही देता हूँ। जैसे क्वेश्चन नंबर एक और ये क्वेश्चन नंबर दो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक आपको दिया है, शब्द डिप्लोमेसी में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर आते हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में आते हैं। एक क्वेश्चन तो आपका ये हो गया। दूसरा ऑर्डर के लिए कैसा आएगा क्वेश्चन आएगा, शब्द डिप्लोमेसी में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर आते हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में हैं। ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिखे हैं। ये PAIR FORMATION युग्म गठन चैप्टर के दो क्वेश्चन हैं और टाइप वन में दोनों आते हैं। अच्छा, ये दोनों क्वेश्चन एक जैसे हैं अगर आप देख रहे होंगे, ठीक है, लेकिन डिफरेंट हैं दोनों क्वेश्चन। अगर एग्जाम में आते हैं तो आपको यही देखना है कि क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। क्वेश्चन के लिए ये आपका मेथड है सीरीज़ और ऑर्डर, ठीक है। अगर क्वेश्चन सीरीज़ में आता है तो आप लेफ्ट से राइट तक जाएंगे, फिर राइट से वापस लेफ्ट पे आएंगे, और अगर ऑर्डर में आता है तो लेफ्ट से राइट पे जाएंगे। जैसे आपका डिप्लोमेसी है, डिप्लोमेसी में आप देखें कि ये जो है जिनके बीच की अंग्रेजी वर्णमाला में है, और इसमें क्या है जितने की अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में है, क्रम क्रम यानी ऑर्डर, क्रम यानी ऑर्डर। देखिए आपको दे दिया ना ये क्रम वाला क्वेश्चन, तो एक ये वाला जो है वो क्रम वाला है, जो भी क्रम वाला होगा उसमें लिखा हुआ आएगा, और जिसमें कुछ लिखा ना है वो आपका सीरीज वाला होगा, श्रृंखला वाला होगा। ठीक है, तो ये जो आपको सॉल्व करना है ये आपको सीरीज से करना है, और ये वाला जो करना है ये आपको ऑर्डर से करना है। अब हम आंसर देखते हैं। आंसर सबसे पहले फर्स्ट का देखते हैं। ये जो डिप्लोमेसी है फर्स्ट के लिए, आप डिप्लोमेसी को इस तरीके से लिखेंगे, ये डिप्लोमेसी है। ठीक है, डिप्लोमेसी को आपको सोल्व करना है, आपको बताना है कि इनके शब्दों के बीच में, अक्षरों के बीच में कितने शब्द युग्म आते हैं। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले आप काउंटिंग कर लीजिए, नंबरिंग लिख लीजिए। डी नंबर चार पे आता है, आई जो है वो नंबर नाइन पर आता है, पी सोलह, बारह, पंद्रह, तेरह, एक, तीन और ये पच्चीस। ठीक है, चलिए अब आपको करना क्या है, सीरीज में इसको देखना है। पहले आप लेफ्ट से राइट चलेंगे। लेफ्ट से राइट आपको किस तरीके से चलना होता है, यहाँ पर ये डी है, नंबर चार है, नंबर चार से काउंटिंग स्टार्ट कीजिए और देखिए कि कौन सा शब्द युग्म नंबर चार के सही स्थान पर आता है। जैसे देखें चार से पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, यानी कोई भी नंबर नहीं आया है, सभी डिफरेंट डिफरेंट है। तो ये जो चार है ये शब्द युग्म नहीं बनाएगा। नौ से देखते हैं, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। अब नौ से नंबर तेरह आ रहा है तो जो नौ है वो तेरह पर शब्द युग्म बनाएगा। ठीक है, तेरह से आगे भी चलेंगे, चौदह यहाँ पे और पंद्रह, सोलह नहीं बना रहा है, आगे नहीं बना रहा है। सोलह को देखते हैं, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, सोलह नहीं बना रहा है। बारह को देखती है, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, बारह भी नहीं बना रहा है। पंद्रह को देखिए, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, पंद्रह भी नहीं बना रहा है। तेरह को फिर से देखिए, चौदह, पंद्रह, सोलह, तेरह भी नहीं बना रहा है। एक को देखिए, दो, तीन, ये भी नहीं बना रहा है और ये तीन भी नहीं बना रहा है। ठीक है, पच्चीस भी नहीं बनाएगा क्योंकि इससे आगे कोई भी नंबर नहीं है, अक्षर नहीं है। अब आपको क्या करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आप फर्स्ट सोल्व कर रहे हैं और जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आपका सीरीज का क्वेश्चन है और सीरीज के लिए आपको लेफ्ट से राइट जाना होता है। जो अभी आप लेफ्ट से राइट काउंटिंग की, अब आपको राइट से लेफ्ट भी काउंटिंग करनी है, तो ये क्वेश्चन आपका सीरीज में होगा। अब लेफ्ट से राइट करेंगे, ये 25 है, 25 के बाद 26 आता है, ठीक है ना, फिर अल्फाबेटिक सीरीज खत्म हो जाती है, तो ये जो है आपका नहीं बनाएगा। तीन से देखते हैं, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये जो तीन है आपका ये किसके साथ बना रहा है, ये नौ के साथ बना रहा है। फिर एक से देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक नहीं बना रहा है। तेरह देखिए, चौदह, पंद्रह, सोलह, ये जो तेरह है ये किसके साथ बना रहा है, ये सोलह के साथ बना रहा है, और सत्रह नहीं, आगे नहीं बना रहा है। अब ओ से चलते हैं, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, पंद्रह नहीं बना रहा है, बारह पे चलते हैं, तेरह, चौदह, बारह नहीं बना रहा है और ये सोलह भी नहीं बना रहा है। अब आप देखिए आपके शब्द युग्म तैयार हो गए हैं, इनको काउंट कीजिए, ये हो जाएगा आपका नंबर वन, ये हो जाएगा नंबर टू और ये नंबर थ्री। तो जो आपका शब्द युग्म है वो कितना हो जाएगा, नंबर तीन। आपका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर तीन। तो ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं, अगर हम कितने अक्षर युग्म की बात करें तो तीन अक्षर युग्म हैं। कितने अक्षर युग्म हैं, तीन अक्षर युग्म हैं। ये था क्वेश्चन फर्स्ट जो आपका सीरीज से सॉल्व होना था, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद फिर सेकंड को सॉल्व करते हैं। अच्छा, सेकंड में कुछ नहीं करना है, हम ये फर्स्ट में हम चले थे लेफ्ट से राइट और राइट से लेफ्ट। अब सेकंड में क्या करेंगे, सेकंड तो हम सिर्फ लेफ्ट से राइट जाएंगे और लेफ्ट से राइट में हमारा कितना बन रहा है, एक बन रहा है, ठीक है ना, क्योंकि अब नीचे वाला नहीं देखेंगे ना, क्रम में हम लेफ्ट से राइट जाएंगे। जब हम लेफ्ट से राइट गए तो हमारा जो शब्द युग्म बन रहा है वो वन बन रहा है, ठीक है। अब हम इसमें राइट से लेफ्ट नहीं आएंगे, राइट से जब लेफ्ट नहीं आएंगे तो ये दो हमारे बनो या ना बनो हमें उससे कोई मतलब नहीं है। हमारा जो आंसर हो जाएगा सेकंड के लिए वो वन हो जाएगा, ठीक है। ये नोट कीजिए, ये तो था आंसर फर्स्ट का। अब मैं सेकंड का इसको कर देता हूँ, नीचे से इसको रफ कर देंगे और यहाँ से आंसर रफ कर देंगे। ये आंसर नंबर दो और यहाँ पर हो जाएगा वन। ये लीजिए, ये सेकंड के लिए आंसर हो गया। दोनों क्वेश्चन में कोई डिफरेंट नहीं है, सिर्फ आपको समझना है कि क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से आपको देना है। सीरीज या श्रृंखला, ऑर्डर या क्रम, इन दोनों को आपको ध्यान में रखना है। जो लेफ्ट सीरीज होगी, ये वाला क्वेश्चन वो लेफ्ट से राइट जाएगा, राइट से लेफ्ट आएगा। जो ऑर्डर होगा वो लेफ्ट से सिर्फ और सिर्फ राइट जाएगा। ये दोनों क्वेश्चन आपके हो गए हैं, दोनों क्वेश्चन नोट कीजिए। अब इन दोनों से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन मैं आपको करा देता हूं, जैसे सीरीज से आएंगे और कुछ ऑर्डर से आएंगे, ठीक है, तो आपकी रिविजन हो जाएगी। नोट कीजिए जरा इसको। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन आपको दिया है कि शब्द स्टूडेंट में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर आते हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, स्टूडेंट को इस तरीके से लिखिए। अब आप क्या करेंगे, इनकी नंबरिंग करेंगे। ये उन्नीस, बीस और यू होता है इक्कीस, डी होता है चार पे, पाँच और ये चौदह और ये बीस, ठीक है बच्चों। अब सबसे पहले क्वेश्चन को समझिए, क्या ये क्वेश्चन श्रृंखला से है, क्या क्वेश्चन क्रम से है। श्रृंखला सीरीज से है और क्रम ऑर्डर से है। क्या कहीं इसमें क्रम दिख रहा है? क्रम आपको यहाँ नीचे ही दिख जाएगा, ठीक है। जब क्रम नहीं है तो ये किससे हो जाएगा, ये श्रृंखला से हो जाएगा। और श्रृंखला के लिए आपको लेफ्ट से राइट, फिर राइट से लेफ्ट दोनों तरफ बनाना है। उन्नीस से स्टार्ट करते हैं, उन्नीस से बीस पे बना, फिर उन्नीस से इक्कीस पे बना, ठीक है, फिर बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, नहीं आगे नहीं बन रहा है। बीस से इक्कीस पे बना, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस आगे नहीं बन रहा है। इक्कीस से बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस नहीं बन रहा है। चार से पाँच पे बना, ठीक है ना, ये छः सात नहीं है आगे, पाँच से छः सात नहीं है आगे, चौदह से पंद्रह ये नहीं बन रहा है, बीस भी नहीं बन रहा है। अब बीस से इधर चलें, बीस से इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस नहीं बन रहा है, चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस, चौदह से किस पे आ रहा है, उन्नीस पे आ रहा है, पाँच से छः सात आठ नौ नहीं बन रहा है, चार से पाँच छः सात नहीं बन रहा है, इक्कीस से बीस बाईस आना चाहिए और तेईस नहीं बन रहा है, और ये भी नहीं बन रहा है, ठीक है। तो आप देखिए टोटल कितने अक्षर युग्म बन रहे हैं, काउंट कीजिए और उसको आंसर में लिख दीजिए। ये हो जाएगा नंबर वन, ये हो जाएगा नंबर टू, नंबर थ्री, ये नंबर फोर और ये हो जाएगा नंबर फाइव। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, नंबर फाइव। तो आपको पता लग गया कि स्टूडेंट में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर आते हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में। तो ऐसे पांच अक्षर युग्म हैं। कितने अक्षर युग्म हैं, पांच अक्षर युग्म। अच्छा, ये क्वेश्चन नोट कीजिए, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन करते हैं। चलिए क्वेश्चन है आपका नंबर फोर, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में उतने ही अक्षर आते हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में आते हैं। क्या दे दिया आपको, आपको क्रम दे दिया, क्रम यानी ऑर्डर, और ऑर्डर के लिए आप जानते हैं कि आपको लेफ्ट से राइट ही काउंटिंग करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आप पॉपुलेशन को लिखिए, ये हो गया आपका पॉपुलेशन, ठीक है। पॉपुलेशन में सबसे पहले क्या करेंगे, आप नंबरिंग कर लीजिए, ये सोलह पंद्रह सोलह इक्कीस बारह एक बीस नौ पंद्रह और ये चौदह। ऑर्डर के लिए आपको लेफ्ट से राइट जाना है, तो लेफ्ट से राइट ही काउंटिंग कीजिए। सोलह से सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस नहीं बना रहा है, पंद्रह से सोलह पे बना रहा है, सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस, बीस पे भी बना रहा है, इक्कीस बाईस तेईस आगे नहीं बना रहा है, सोलह से सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस, सोलह से बीस पे बना रहा है, ठीक है। उसके बाद इक्कीस बाईस तेईस नहीं आगे नहीं है, इक्कीस से बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस नहीं है, बारह से तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह नहीं बना रहा है, ना ये इक्कीस बना रहा है ना ये बारह बना रहा है, एक से दो तीन चार ये भी नहीं बना रहा है, बीस से भी नहीं बना रहा है आगे, नौ से दस ग्यारह नहीं बना रहा है, ये भी नहीं बना रहा है, और चौदह भी नहीं बना रहा है। क्योंकि क्वेश्चन क्रम में था तो क्रम के लिए आप क्या देखेंगे, आप देखेंगे कि लेफ्ट से राइट आपको जाना है और लेफ्ट से राइट में टोटल कितने बने हैं, ये वन टू और ये थ्री, तो टोटल जो आपका आंसर हो जाएगा तीन। तो ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं, ऐसे अक्षर युग्म हो जाएंगे आपके तीन, ठीक है बच्चों, इसको नोट कीजिए। उसके बाद आप देखते हैं इसके बाद इस क्वेश्चन को अगर आप क्रम में ना करके सीरीज में करते हैं या श्रृंखला में करते हैं तो क्वेश्चन को आगे बढ़ाइए। वर्णमाला में जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच हो जाएगा। यही क्वेश्चन को अब आगे करते हैं। पहले हमने क्वेश्चन नंबर चार बना के इसको सिर्फ क्रम में किया, अब इसी क्वेश्चन को हम सीरीज में करते हैं, श्रृंखला में करते हैं, तो हमारा आंसर जो है वो बदल जाएगा। ये ऊपर क्रम वाला तो हमने कर लिया, अब नीचे सीरीज के लिए राइट से लेफ्ट भी चल लेते हैं। चौदह से पंद्रह बनता है, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, आगे नहीं बन रहा है। पंद्रह से सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस नहीं बन रहा है। नौ से दस, ग्यारह, बारह, नौ से आपका बना बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, नौ से बना आपका पंद्रह और ये सोलह, तो नौ से बना आपका सोलह। ठीक है बच्चों, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, आगे नहीं बन रहा है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः नहीं बन रहा है। बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, बारह से लेके पंद्रह पे बना और बारह से लेके सोलह पे बना। ठीक है, अब आगे चलते हैं। इक्कीस, बाईस नहीं बन रहा है, सोलह से भी नहीं बन रहा है, पंद्रह से सोलह पे बन रहा है, पंद्रह से सोलह पे बन रहा है। तो अब काउंट कर लीजिए कितने हो गए, तीन तो ऊपर हो गए, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। तो आपका जो टोटल आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, दस। आप कह सकते हैं कि जो पॉपुलेशन है उसमें दस अक्षर युग्म हैं जो जिनके बीच में उतने ही अक्षर आते हैं जितने कि अंग्रेजी वर्णमाला में हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपका कंप्लीट हो गया है और ये टाइप वन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है यही आते हैं, इससे अलग कुछ नहीं आता। आपसे सीरीज में पूछता है, ऑर्डर में पूछता है, श्रृंखला और क्रम में। एग्जाम में भी यही क्वेश्चन आते हैं, इनसे अलग कुछ नहीं आएगा। फिर भी हम क्या है आपको टाइप सेकंड, टाइप थर्ड करा देते हैं, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन नोट कर लीजिए, उसके बाद टाइप सेकंड हम करते हैं। चलिए एक क्वेश्चन हम ये भी देख लेते हैं, ये टाइप वन से ही है। इसमें नंबर ही आएगा आपका, कोई भी ऐसा शब्द नहीं आएगा जिसके बीच में अक्षर का युग्म आपसे पूछा जाए। आपको नंबर दे देगा और नंबर में अक्षर युग्म पूछता है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है वही कीजिए, नंबर को रखिए two one four six seven five eight और ये नाइन। अच्छा, इसमें एक चीज़ आपको नोट करनी होगी, वो क्या नोट करना होगा, जो भी आपका नंबर वाला होता है, ये जो नंबर से स्टार्ट होते हैं या नंबर वाले जो क्वेश्चन होते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ ऑर्डर से रिलेटेड ही आपको सॉल्व करना है, सीरीज से रिलेटेड नहीं करना है। यानी ऑर्डर ही चलेगा, सीरीज नहीं चलेगी। और ऑर्डर आपका क्या कहता है? ऑर्डर ये कहता है कि आपको लेफ्ट से राइट काउंटिंग करनी है, और सीरीज कहती है कि लेफ्ट से राइट जाओ फिर राइट से लेफ्ट आओ। तो इसमें आपको राइट से लेफ्ट नहीं आना है, भले ही क्वेश्चन में दे या ना दे, क्वेश्चन में आपको देता नहीं है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन के लिए आपको क्या करना होगा, आपको यही करना होगा कि आप लेफ्ट से राइट काउंटिंग कीजिए, जो आएगा वही आपका आंसर होगा, राइट से लेफ्ट काउंटिंग नहीं करेंगे। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा सभी बच्चे। चलिए स्टार्ट करते हैं। दो से चलिए, दो तीन चार, ये दो से गए किस पे? चार पे। पाँच छः सात आठ, दो से गए हम किस पे? आठ पे। और फिर नौ, दो से गए हम किस पे? नौ पे, ठीक है। उसके बाद आगे चलते हैं, एक से दो तीन चार पाँच, एक से गए हम पाँच पे, ये यहाँ से करते हैं, और ये पाँच छः सात, आगे नहीं जा पा रहे हैं, चार से जाएंगे पाँच छः सात आठ। मुझे जगह चाहिए इसके लिए, तो मैं ये आप नोट कर लीजिए, इसको मैं रफ कर देता हूँ, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा, बस ये ऑर्डर में ही काउंट करना है, सीरीज़ में नहीं करना है। और क्वेश्चन आपका ये हो जाएगा two one four six seven five eight और नाइन, तीन तीन छः और दो आठ। चलिए अब इसको सॉल्व कीजिए, ऊपर से मैं इसको रफ कर देता हूँ। दो से चलेंगे, तीन चार, दो से तो बना कितने पे? चार पे। पाँच छः सात आठ, दो से बना आठ पे और नौ, दो से ही बना नौ पे, ठीक है। एक से चलेंगे दो तीन चार पाँच छः सात, यानी एक से बना किस पे? पाँच पे। चार से चलिएगा, पाँच छः सात आठ नौ, ये चार से बनेगा किस पे? आठ पे। फिर चार से बनेगा किस पे? नौ पे, ठीक है। अब छः से चलेंगे, छः से सात, ये छः से बना किस पे? सात पे। आठ नौ दस नहीं बन रहा है, सात से आठ नौ दस नहीं बन रहा है, ये नहीं बन रहा है। उसके बाद पाँच से छः सात ये भी नहीं बन रहा है, ठीक है। और आठ से नौ ये बन जाएगा, आठ से नौ बन जाएगा, ठीक है। अब काउंट कीजिए कितने हुए, ये one two three four five six seven और ये एट। तो टोटल कितने अक्षर हो गए? टोटल नौ हो गए, या टोटल कितने नंबर हो गए? नाइन हो गए, ठीक है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? नाइन। टाइप वन से रिलेटेड मैंने आपको छः क्वेश्चन कराए हैं, बट मेन जो रखते हैं वो तीन क्वेश्चन रखते हैं, जो सीरीज़ वाला क्वेश्चन, ऑर्डर वाला क्वेश्चन और ये नंबर वाला क्वेश्चन, ठीक है ना। ये तीन टाइप के क्वेश्चन हैं इसमें, टाइप फर्स्ट में, इससे अलग कुछ नहीं आएगा। आप इसको नोट कीजिए, उसके बाद हम आपका टाइप सेकंड करते हैं। ये सॉरी आपका नाइन नहीं होगा, ये one two three four five six seven और एट, तो आपका आंसर जो हो जाएगा वो नंबर आठ हो जाएगा। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो तीन टाइप के क्वेश्चन हो गए हैं, वो मैंने आपको करा दिए, सीरीज वाला, श्रृंखला वाला और नंबर वाला। अब आगे आप सेकंड टाइप करते हैं। सेकंड टाइप में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं वो एक क्वेश्चन मैं लिख देता हूँ, उसके बाद फिर आपको सोल्व कराता हूँ, ठीक है। आप इसको नोट कर लीजिए।
चलिए टाइप सेकंड के क्वेश्चन को देखते हैं। टाइप सेकंड में क्वेश्चन आपका किस तरीके से आता है। शब्द मेडिटेशन में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में अंग्रेजी वर्णमाला क्रम से कम एक कम अक्षर आता है। तो इस क्वेश्चन जो सेकंड टाइप के क्वेश्चन है उसमें आपको दो चीज़ ध्यान में रखनी होती है। वो क्या, सबसे पहले कि वो सीरीज़ में है या ऑर्डर में है, तो ये आपका ऑर्डर में है, क्रम में है। उसके बाद कितने कम अक्षर हैं वो देखना होता है, एक कम अक्षर है, ठीक है। तो सेकंड टाइप वाले क्वेश्चन में आपको ये ध्यान रखना होता है। इसके लिए नोट क्या होगा वो आप लिख लीजिएगा, मैं लिखवा देता हूँ। नोट ये होगा कि जितने भी कम अक्षर होते हैं उतने नंबर में हम प्लस कर देते हैं। जितने भी कम अक्षर होते हैं कम, जैसे एक कम है तो आप एक प्लस कर देंगे, दो कम है दो प्लस कर देंगे, तीन कम है तीन प्लस कर देंगे। तो जितने भी कम होते हैं, कम होते हैं उतने प्लस करते हैं। तो ये आप ध्यान रखिएगा, जितने भी कम होंगे उतने आप प्लस करेंगे। इसको नोट कर लीजिए, मैं इसको रफ कर देता हूँ। क्वेश्चन को सोल्व करते हैं उसके बाद, ट्रिक यही लगाएंगे हम, ठीक है। मेडिटेशन, ये आपका मेडिटेशन हो गया, तीन तीन छः तीन नौ और एक दस, तीन तीन छः तीन नौ और एक दस, ठीक है, मेडिटेशन हो गया। अब मेडिटेशन में क्या करेंगे, सबसे पहले आप नंबरिंग करेंगे, तेरह पाँच चार नौ बीस एक बीस नौ पंद्रह और ये चौदह, ठीक है, क्योंकि ये ऑर्डर में है, क्रम में है, ठीक है, तो आपको क्रम से लेफ्ट से राइट जाना है ऑर्डर के लिए। अब देखते हैं कम कितने हैं, एक कम है, एक कम है तो आप एक ज़्यादा करेंगे। जैसे आपका तेरह है, तेरह में अगर एक ज़्यादा करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह। अब इस चौदह को ध्यान में रखते हुए, इस चौदह को ध्यान में रखते हुए आगे की काउंटिंग स्टार्ट कीजिए। जब आप काउंटिंग स्टार्ट करेंगे तो चौदह से शुरू कीजिए, चौदह से पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस बन रहा है ना, यहाँ से लेके बीस पे बन रहा है, फिर इक्कीस बाईस तेईस आगे नहीं बन रहा है। ये चौदह से स्टार्ट किया था, एक ज़्यादा लिया क्योंकि एक कम था। अब ये पाँच हैं, पाँच में एक प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः। छः से आगे चलेंगे सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो यहाँ से लेके चौदह पे बन रहा है, ठीक है। ये वाला हो गया आपका, ये चार है, इस चार में एक प्लस कर देंगे तो हो जाएगा पाँच, और पाँच से आप आगे काउंटिंग स्टार्ट करेंगे, पाँच से छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, नहीं बन रहा है। ये नौ है, नौ में एक प्लस करेंगे, एक प्लस इसलिए क्योंकि एक कम है, इसलिए एक प्लस करके चलना होगा। दस हो जाएंगे, दस से आगे चलेंगे ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। तो कहाँ से हमने स्टार्ट किया था, यहाँ से दस से किया था ना, तो ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, तो हमारा पंद्रह बन रहा है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे हम आ जाते हैं, आगे सोलह नहीं बन रहा है, ये हमारा हो गया। ये आपका बीस है, एक प्लस करेंगे इक्कीस हो जाएगा, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस नहीं बन रहा है। एक है, एक प्लस करेंगे दो हो जाएगा, तीन, चार, पाँच, छः नहीं बन रहा है, इक्कीस हो जाएगा, बीस है, एक प्लस करके इक्कीस, बाईस, तेईस नहीं बन रहा है। ये नौ है, दस करके करेंगे ग्यारह, बारह नहीं हो रहा है, पंद्रह में एक, सोलह नहीं हो रहा है, ठीक है। क्योंकि ये आपका किस में था, ये आपका था क्रम में, तो आप लेफ्ट से राइट काउंटिंग जाएंगे, राइट से लेफ्ट आपको आना नहीं है। अब ये आपका हो गया है, आप जरा इसको देखिए आपने किस तरीके से किया है, क्रम में था तो आपको लेफ्ट से राइट जाना है, एक कम है तो आप क्या कर देंगे, एक प्लस करके चलेंगे, ठीक है, एक प्लस करके चलेंगे। हाँ, तो बस यहीं से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। कितने टोटल पेयर बने हैं, ये वन, टू और थ्री। अगर हम युग्म की बात करें तो हमारे पास तीन युग्म बने हैं, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हमारा तीन हो जाएगा। बस और कुछ नहीं करना होता है। ये जो टाइप सेकंड का क्वेश्चन है, इसमें दो चीज़ों को नोट करना होता है, क्रम में है या सीरीज में है, कितने कम है, एक कम है तो आप इसको सोल्व कर सकते हैं। अच्छा, सेकंड क्वेश्चन अगर हम देखो, इसी को देखते हुए इसको नोट कर लीजिएगा और सेकंड क्वेश्चन मैं यहीं से आगे कराता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, ये जो मेडिटेशन है, अगर हम इसको चेंज कर दें किसी दूसरे शब्द में, मेडिटेशन को किसी दूसरे शब्द में चेंज कर दें, सवाल आपका क्रम में है और जो कम है वो एक ना होके ज़्यादा हो जाए, तो आप सवाल को कैसे सोल्व करेंगे। मान लीजिए कि कम तो हो जाएगा दो, ठीक है, और आपका क्वेश्चन जो हो जाएगा वो हो जाएगा डिप्लोमेसी। ये मेडिटेशन था, आप डिप्लोमेसी ले लीजिए। अब डिप्लोमेसी को सोल्व कीजिए, ये आपका डिप्लोमेसी हो गया। क्रम में लेना है, ऑर्डर में, यानी आपको लेफ्ट से राइट जाना है, तो सबसे पहले नंबरिंग कीजिए। ये चार, नौ, सोलह, बारह, पंद्रह, तेरह, एक, तीन और ये पच्चीस, ठीक है। दो कम है तो आप क्या करेंगे, दो प्लस करके, जैसे ये चार है, आप चार में दो प्लस कर देंगे तो हो जाएगा छः। आपको इस छः को ध्यान में रखते हुए आगे की काउंटिंग स्टार्ट करनी है। छः से स्टार्ट करेंगे, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और एक चौदह, नहीं बन रहा है। नौ में आप दो प्लस करेंगे तो हो जाएगा ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, नहीं बन रहा है। ये सोलह है, सोलह में दो प्लस करेंगे अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, नहीं बन रहा है। बारह में दो प्लस करेंगे चौदह, चौदह से एक आ जाएगा पंद्रह, ठीक है, सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस नहीं बन रहा है। पंद्रह में दो प्लस करेंगे सत्रह, अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस नहीं हो रहा है। तेरह में दो प्लस करेंगे पंद्रह, सोलह सत्रह अट्ठारह नहीं हो रहा है। एक में दो प्लस करेंगे कितना हो जाएगा तीन, तीन से तीन जा रहा है तो तीन से तीन तो बनेगा नहीं, ये तो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीन से तीन पे नहीं जाएगा, तीन से चार पे जाएगा, नहीं बनेगा। उसके बाद तीन में दो प्लस करेंगे पाँच, नहीं बन रहा है। तो कितने पेयर बन रहे हैं, कितने अक्षर युग्म बन रहे हैं, एक बन रहा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा वन। नोट कर लीजिए जरा इसको। क्वेश्चन आपका हो गया है, टाइप सेकंड में इससे अलग कुछ नहीं आता है, ठीक है। और इसके बाद टाइप थर्ड देखते हैं। तो मैं अभी थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, चैप्टर हमारा PAIR FORMATION युग्म गठन, जिसमें तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। टाइप वन में हमने क्या क्या किया था, टाइप वन में हमने किया जो सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, जो श्रृंखला से रिलेटेड, सॉरी क्रम से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, ऑर्डर से रिलेटेड आता है, और एक जो नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, ठीक है ना। तीन टाइप के क्वेश्चन आपने किए हैं, ठीक है, सीरीज, ऑर्डर और नंबर। टाइप वन कंप्लीट हो गया। टाइप सेकंड में क्या आता है, टाइप सेकंड में आपका या तो ऑर्डर में देगा या सीरीज में देगा, उसको आपको पहचानना है। उसके बाद कम देगा, टाइप सेकंड में क्या देगा, कम देगा, या तो एक कम देगा या दो कम देगा या तीन कम देगा, इस तरीके से दे सकता है। जितने भी कम देगा उतने आपको क्या करने होते हैं, प्लस करने होते हैं। प्लस करके नंबरिंग की काउंटिंग स्टार्ट कीजिए और उसके बाद जो भी पेयर, जो भी आपके युग्म बनते हैं वो आपके आंसर में आ जाएगा। टाइप थर्ड में क्या करना है, टाइप थर्ड में आपको कम ना देके ज़्यादा देगा। टाइप थर्ड में ज़्यादा देगा और ज़्यादा के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि कम में आप प्लस कर रहे हैं तो ज़्यादा में क्या करेंगे, ज़्यादा में माइनस करेंगे, ठीक है। बस यही चीज़ आपको ध्यान रखनी है और आपका PAIR FORMATION चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा देख लेते हैं ये जो डिप्लोमेसी है, डिप्लोमेसी में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच में अंग्रेजी वर्णमाला में क्रम से दो कम हैं। अगर मैं इसको कम की बजाय ज़्यादा कर दूं और ये जो है ऊपर से इसको रफ कर दूं तो आंसर चेंज हो जाएगा, ठीक है, टाइप हमारा चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा दो ज़्यादा, ये टाइप तीन हो जाएगा, ठीक है, और क्वेश्चन आपका डिप्लोमेसी हो जाएगा। ये तीसरे टाइप का क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। आपको क्या करना है, डिप्लोमेसी है। डिप्लोमेसी में आपने नंबर किया, नंबरिंग करने के बाद आपको क्या देखना है, ये क्रम में है, क्रम यानी ऑर्डर में, आपको लेफ्ट से राइट ही जाना है। बट आपको क्या करना है, क्योंकि अब ये ज़्यादा आ गया है, जब जहाँ पे ज़्यादा आ जाता है वहाँ पे क्या कर देते हैं, वहाँ पे हम माइनस कर देते हैं। तो जहाँ पे आपका कम था वहाँ पे क्या किया आपने, प्लस, और जहाँ पे आपका ज़्यादा है वहाँ पे क्या करेंगे, माइनस। अब आप क्या करेंगे, ज़्यादा है तो आप माइनस करेंगे। चार में से आपको कितने माइनस करने हैं, चार में से आपको दो माइनस करने हैं। जब चार में से दो माइनस करेंगे तो हो जाएगा आपका दो। दो से काउंटिंग स्टार्ट कीजिए, दो से तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, नहीं बन रहा है। नौ में से दो माइनस करेंगे सात, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, नहीं बन रहा है। सोलह में से दो माइनस करेंगे चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस, नहीं बन रहा है। और ये बारह है, बारह में से दो माइनस करेंगे दस हो जाएगा, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह नहीं बन रहा है।
ये पंद्रह है, पंद्रह में से दो माइनस करेंगे तेरह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह नहीं बन रहा है। तेरह में से दो माइनस करेंगे ग्यारह बारह तेरह नहीं बन रहा है। एक में से दो माइनस करेंगे तो आपका नहीं होगा, ठीक है, इसको हटा देंगे यहाँ से एक से, यानी डिप्लोमेसी से तो कोई बन ही नहीं रहा है ज़्यादा में, ठीक है। अब हम दूसरा शब्द लेते हैं, ये डिप्लोमेसी था। अब मान लीजिए कि आपका मेडिटेशन है, क्या है, मेडिटेशन आपने ले लिया और सवाल सेम है, सवाल आपका सेम है, टाइप थर्ड का है, ये मेडिटेशन है आपका। सबसे पहले क्या करेंगे, नंबरिंग तेरह पाँच चार नौ बीस एक बीस नौ पंद्रह और ये चौदह। क्वेश्चन में ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, आपको क्या करना है, माइनस करना है। तेरह में से माइनस करेंगे दो, कितना हो जाएगा नौ। आपको नौ से स्टार्ट करना है, नौ से दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह नहीं बन रहा है। पाँच में से दो माइनस करेंगे कितना हो जाएगा तीन, तीन से चार बन गया। उसके बाद पाँच छः सात आठ नौ ये बन गया, दस ग्यारह आगे नहीं बन रहा है। चार में से दो माइनस करेंगे दो हो जाएगा, दो से तीन चार पाँच छः सात आठ नौ नहीं, चार ये आ जाएगा दो तीन चार पाँच छः सात नहीं बन रहा है। नौ में से दो माइनस करेंगे तो हो जाएगा आपका सात, और सात से आगे चलेंगे आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ये भी नहीं बन रहा है। बीस में से दो माइनस करेंगे अट्ठारह, और अट्ठारह से उन्नीस बीस, यानी आपका ये वाला बन गया। इक्कीस बाईस तेईस आगे नहीं बन रहा है। एक से दो माइनस करेंगे नहीं बनेगा। बीस में से आप दो माइनस करेंगे अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस, ये भी नहीं बन रहा है। नौ में से दो माइनस करेंगे सात आठ नौ नहीं बन रहा है। पंद्रह में से दो माइनस करेंगे तेरह, तेरह से चौदह बन रहा है, ठीक है। तो आपके कितने बन गए, एक दो तीन चार, चार बन गए हैं। अब चार आपके युग्म बन गए हैं। अब आप इनको ज़रा ध्यान में देखिए कि ये आपका ओ है और ये आपका एन है, ठीक है ना, यानी पंद्रह के बाद चौदह आ रहा है। तो अगर आप देखें कि आपका अल्फ़ाबेटिक सीरीज़ में एम एन ओ इस तरीके से आता है, जो ओ होता है वो एन के बाद में आता है, ना कि पहले आता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या है, यहाँ पे गलती हुई है कि ओ के बाद में एन आ रहा है। तो ये जो थर्ड टाइप होता है जिसमें ज़्यादा वाला आता है, इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। एक तो आपका जो आंसर आएगा वो होगा इनवैलिड, एक आपका आंसर होगा वैलिड, और जो वैलिड वाला आंसर होगा वो ही आपका फाइनल आंसर होगा।
ठीक है, इनवैलिड में काउंट कर लीजिए कितने हैं, एक दो तीन चार, इनवैलिड आंसर है आपके चार। ठीक है, बट इसमें वैलिड कौन कौन सा है, वैलिड देखें तो ये एन से ओ पे जाना चाहिए, बट कि ओ से एन पे जा रहा है, ये आपका गलत हो जाएगा। और देखते हैं, ये ई से डी पे जा रहा है, यानी ई से डी पे जा रहा है, जबकि आपका क्या होता है, डी के बाद ई आता है, डी के बाद ई आता है, ये भी आपका इनवैलिड हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं ये ई से लेके आई पे जा रहा है, ठीक है ना, जब ई से आई पे जा रहा है तो आप कह सकते हो अल्फ़ाबेटिक सीरीज में ई से एफ जी एच और आई, चलिए बात बन जाएगी, क्योंकि ई से ही तो जा रहा है, ना कि आई से जा रहा है। जब ई से आई पे जा रहा है तो ये वाला आपका सही हो जाएगा। और अब देखते हैं कहाँ, ये टी से लेके टी पे बन रहा है, टी से टी पे बन रहा है ना, टी से टी पे बन रहा है, यानी ये टी से टी पे जा रहा है जो कि गलत है, तो ये वाला भी आपका इनवैलिड में हो जाएगा। तो आपके इनवैलिड तो हो गए टोटल चार, ठीक है ना, चार में आप कह सकते हो कि सर तीन इनवैलिड हो, नहीं, सारे काउंट कर लो, जितने भी आपके आंसर आए हैं वो इनवैलिड में। इस इनवैलिड को तो हमें ध्यान में रखना ही नहीं है, आपके चार आंसर आ गए, बट वैलिड आंसर कौन सा है, वैलिड आंसर तो वन है, तो वैलिड आंसर आपका वन है, तो आंसर फाइनल आंसर क्या हो जाएगा आपका, वन हो जाएगा। ये था आपका टाइप थर्ड। इस तरीके से क्वेश्चन को आपको करना होता है, ठीक है। आप इस बात को समझिएगा कि जो आपके यहाँ पर युग्म बने हैं उस युग्म में कौन सा वैलिड है और कौन सा इनवैलिड है। अगर आप ये चीज़ करके आते हैं और डायरेक्ट ही आंसर लगा देते हैं चार, तो वो आपका गलत हो जाएगा। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। और ये लगाना किस में होता है, ये वाला ज़्यादा में लगाना होता है, जो सवाल आपका ज़्यादा पे आता है, बस यही ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी के पहले तो सभी इजी थे, इसमें आपको ध्यान देना है। तो इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी था वो मैंने सब आपको समझा दिया है, करा दिया है। अब इनके क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हैं, क्योंकि जो मेथड है वो जो पैटर्न है वो सभी आपके क्लियर हो चुके हैं, ठीक है। तो मुझे आशा है कि आप इस चीज़ को देखेंगे, वीडियो को देखेंगे और फिर अपनी प्रैक्टिस करेंगे आगे क्वेश्चन की। तो आज की क्लास में हम इतना ही रखते हैं, अगली क्लास में हम नए चैप्टर के साथ आपके साथ मिलेंगे। जब तक के लिए आप हमारे चैनल पर जो नए हैं तो इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को कमेंट कीजिए। अगर आपको जो चीज़ें हमारी अच्छी लगती हैं उसको हमें बताइए, ठीक है। तो चलिए कल की क्लास में मिलते हैं सभी बच्चों, जय हिंद, जय भारत।